नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत स्वागत हरियाणा मीडिया न्यूज़ के यूट्यूब चैनल पर। पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान का निधन बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजों पर असर डाल सकता है। उनके बेटे चिराग ने इस चुनाव में नीतीश कुमार को उखाड़ फेंकने का दम भरा है। ऐसे में सीनियर पासवान के निधन से लोक जनशक्ति पार्टी यानी LJP सहानुभूति वोट बटोर सकती है। पासवान के जाने से दुसाध वोट चिराग के साथ खड़े हो सकते हैं। रामविलास पासवान दशकों तक दुसाधों के सबसे बड़े नेता रहे। चुनाव में दुसाधों की सक्रिय भागीदारी के चलते ही पासवान की राजनीतिक ताकत कभी कमजोर नहीं हुई। चिराग उसी ताकत को नीतीश के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहते हैं। सीनियर पासवान बीमार होने के चलते ही पहले ही इन चुनाव में भागीदारी नहीं करने वाले थे। ऐसे में सवाल उठ रहे थे कि चिराग क्या दुसाधों को उसी तरह साध पाएंगे जैसे उनके पिता करा करते थे। पूर्व केंद्रीय मंत्री के निधन ने इन इसकी संभावना बढ़ा दी है कि दुसाध एकजुट होकर LJP के लिए वोट करें। पार्टी ने गुरुवार को नीतीश और जेडीयू को झटका देने वाले प्लान पर कदम आगे बढ़ा दिए हैं। करीब महीना भर पहले चिराग ने पिताजी की बीमारी का जिक्र करते हुए कहा था कि उनके राजनीतिक काम को वो आगे बढ़ाना चाहते हैं। बीमारी के चलते ही पासवान प्रचार भी नहीं करने वाले थे। एक दलित ने बीजेपी के लगभग हर बड़े नेता ने पासवान के निधन पर शोक जताया है। हालांकि चुनाव में बीजेपी और जेडीयू को LJP से दो-दो हाथ करने पड़ेंगे। ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि बीजेपी ने LJP को भी साधा हुआ है, लेकिन वो ऐसी परिस्थिति नहीं चाहती जहां जेडीयू के साथ उसका गठबंधन बहुमत से दूर रह जाए, क्योंकि तब चिराग को एडवांटेज होगा। चुनाव प्रचार शुरू हो रहा है, ऐसे में बीजेपी पासवान को श्रद्धांजलि तो देगी, लेकिन LJP का विरोध करेगी। बीजेपी के शीर्ष नेता नीतीश कुमार के लिए अपना समर्थन बार-बार दोहरा चुके हैं। पासवान के जाने के कारण चिराग पर खुद को साबित करने का दबाव बढ़ गया है। सीनियर पासवान कई विरोध आभासों के बावजूद अपने राजनीतिक लक्ष्य को हासिल कर ही लेते थे। सीनियर पासवान ने वाजपेयी सरकार में मंत्रालय बदलने पर एनडीए को छोड़ दिया था और फिर यूपीए में मंत्री बने। इसके बावजूद उन्होंने बीजेपी से वापस हाथ मिलाया और 2014 में फिर से केंद्र के मंत्री का पद हासिल कर लिया। हाल ही में चिराग ने वोटर्स और पार्टी कार्यकर्ताओं से अपील में कहा था कि मैं पापा का अंश हूं, इसलिए उन्हें पता है कि कैसे विपरीत परिस्थितियों में सफल होते हैं। सूत्रों के मुताबिक LJP लोगों के बीच जाकर ये कहेगी कि वो पासवान के सपनों को पूरा करेगी।
पासवान के निधन के चंद घंटे पहले ही LJP ने एक पत्र सार्वजनिक किया था। 24 सितंबर को बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा को लिखी गई चिट्ठी में चिराग ने कहा था कि जब उनके पिता राज्यसभा सीट के लिए नामांकन दाखिल करने से पहले मुलाकात कर समझाने गए थे तो नीतीश का व्यवहार ठीक नहीं था। जब ये चिट्ठी सार्वजनिक हो गई है तो इसे फैलाकर LJP की पोजीशन को और मजबूत करने की कोशिशें होंगी। राजनीतिक गलियारों की और अपडेट्स के लिए देखते रहिए हरियाणा मीडिया न्यूज़।